जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। 2011 की जनगणना के मुताबिक आज भी भारत में करीब 70 प्रतिशत लोग 6 लाख गाँवों में निवास करते हैं। आज भी भारतीय कृषि का इंडियन जीडीपी में करीब 18 प्रतिशत का योगदान है, जबकि देश के कुल वर्कफोर्स में करीब 50 प्रतिशत लोग कृषि पर निर्भर हैं। पर ऐसी क्या बात है कि आज बहुत से लोग गाँव से शहर की ओर पलायन कर रहे हैं? ऐसी क्या वजह है कि आज ज़्यादातर किसान खेती को एक व्यवसाय के तौर पर अपनाना नहीं चाहते हैं? ताज़ा आंकड़ों के आधार पर करीब बासठ प्रतिशत किसान खेती को छोड़कर शहर की ओर पलायन करना चाहते हैं। छोटे या भूमिहीन किसान में काफ़ी कम आय होने की वजह से लगातार उनके मानसिक तनाव में वृद्धि और आत्मविश्वास में गिरावट आ रही है। अक्सर देखा गया है कि किसान को अक्सर प्रकृति और खराब जल संसाधन पर निर्भर रहना पड़ता है, जिससे आज की कृषि न तो आर्थिक रूप से और न ही पर्यावरण रूप से स्थायी व्यवसाय है। और इसी वजह से भारतीय कृषि में गत वर्षों में उत्पादकता में काफ़ी कमी आई है। किसानों के लिए कोई और आर्थिक साधन या विकल्प न होने की वजह से ज़्यादातर किसान के परिवार आज भी एक दिन में किसी तरह दो टाइम का खाना खाकर गुजर कर रहे हैं। इन्हीं सब बातों को देखते हुए यूनाइटेड नेशन ने 2014 को international year of family farming घोषित किया। ज़्यादातर सरकारी पॉलिसी, अनुदान या न्यूनतम आधार कीमत, मिनिमम सपोर्ट प्राइस अभी तक विफल ही रही है और ऋण छूट भी उतनी कारगर नहीं हो पाई है, क्योंकि किसानों के द्वारा प्राप्त फसल की कीमतें शहरी उपभोक्ताओं के द्वारा दिए गए कीमतों से बहुत ज़्यादा कम है। हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर श्री रघुराम राजन ने कहा कि राज्य व केंद्र सरकार द्वारा चल रही ऋण छूट योजनाओं से किसानों को ज़्यादा लाभ नहीं हो रहा है, क्योंकि किसानों को आगे खेती के लिए क्रेडिट लेने में प्रतिबंधित कर दिया जाता है। करीब 60 प्रतिशत किसान लोन लेते हैं कीटनाशक, बीज और खाद को खरीदने के लिए। अमेरिका आज काफ़ी मात्रा में खाद्य अनाज व फल जैसे कैलिफोर्निया सेब, वाशिंगटन सेब भारत को निर्यात करता है, जबकि अमेरिका में केवल एक प्रतिशत से कम की आबादी ही कृषि पर आधारित है। अमेरिका में कृषि पॉलिसी पद्धति व कृषि परिप्रेक्ष्य भारत से काफ़ी अलग है। हमारे देश में गुणवत्ता में गिरावट का एक प्रमुख कारण निरक्षरता और फसलों व सरकारी योजनाओं से संबंधित न्यूनतम जानकारियों का अभाव है। करीब तीन चौथाई किसानों को सरकारी कृषि विभाग से संबंधित किसी सूचना और मदद का आज भी कुछ पता नहीं है।
यह सारी कृषि से संबंधित समस्याओं का हल केवल बड़े स्तर पर सुधारों के द्वारा ही संभव है, जो कि जल्द से जल्द किया जाना चाहिए। सबसे पहले तो किसानों को एक अच्छे नज़र और सम्मान से देखने की ज़रूरत है। स्पष्ट रूप से हम देश के 121 करोड़ जनता को आज के हालात के मद्देनज़र भविष्य में कृषि अनाज उपलब्ध नहीं करा पाएंगे, अगर कुछ कारगर उपाय नहीं निकाले गए तो। आपको जानकर हैरानी होगी कि राज्य व केंद्र सरकारें अपने रूरल डेवलपमेंट और एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा काफ़ी योजनाएं और बजट हर साल गांव के लिए खर्च करती हैं, पर सिस्टम में पारदर्शिता और करप्शन होने के कारण गांव का विकास आज देश के आज़ाद होने के अड़सठ साल बाद भी ठीक से नहीं हो पाया है। इन्हीं सब समस्याओं को देखते हुए FARF नाम की एक सामाजिक संस्था ने सबके साथ मिलकर इस दिशा में एक पहल की शुरुआत की है। यह संस्था बिना किसी जाति भेद के और बिना किसी क्षेत्रीयवाद, राजनीतिवाद से संबंध रखते हुए गांव के हर उस समस्या को जो या तो गांव के विकास या कृषि से जुड़ी हुई है, समाधान के लिए प्रयास किया है। FARF ने अभी तक गांव के विकास से संबंधित कई निम्न समस्याओं पर आरटीआई डालकर इस काम को आगे बढ़ाया है। गांव में खराब रोड की हालत, गांव में गवर्नमेंट स्कीम में पारदर्शिता लाने के लिए या केंद्र के कृषि मंत्रालय से तमाम जानकारियां इकट्ठा करने से जिससे किसानों को अवगत कराया जा सके। अगर आपके गांव के विकास और कृषि से संबंधित कोई भी समस्या है तो कृपया आप FARF को अवगत कराएं। FARF की अनुभवी टीम आपसे संपर्क करके आपके समस्या को विस्तार पूर्वक समझेगी और समस्या के समाधान का प्रयास करेगी। ज़रूरत पड़ने पर FARF आपको गांव और कृषि से संबंधित उचित सलाह भी मुहैया कराएगी। FARF से संपर्क करने के लिए आप हमें या तो पत्राचार द्वारा संपर्क कर सकते हैं या आप हमें हमारी ईमेल आईडी पर भी मेल कर सकते हैं। हमारा पता है FARF C one zero three Adarsh Rhythm, Panduranga Nagar, off Bannerghatta road, Bangalore five six double zero seven six. हमारी ईमेल आईडी है Anand at the rate FARF dot in. आप हमें डायरेक्ट फ़ोन भी कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है seven zero eight zero six seven seven nine two nine. कृपया नोट करें कि FARF यह सब निःशुल्क ही गांव और कृषि के विकास के लिए सेवा प्रदान कर रहा है। FARF का मानना है कि गांव के विकास और किसान का मुस्कुराहट ही FARF के कार्य का सबसे बड़ा सम्मान है। जय हिंद, जय भारत।